महाराष्ट्र के पूर्व गृहमंत्री अनिल देशमुख की तरह शिवसेना सांसद संजय राउत की दिवाली भी जेल में ही मनने वाली है या कटने वाली है। देशमुख की जमानत सीबीआई कोर्ट ने ठुकरा दी है और संजय राउत की जमानत पर सुनवाई अब सीधे 2 नवंबर को होने वाली है। इस तरह संजय राउत को अब और तेरह दिनों तक जेल में ही रहना पड़ेगा। उन्हें 2 नवंबर तक न्यायिक हिरासत में भेजा गया है। संजय राउत को प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने मुंबई के गोरेगांव patra chawl घोटाला मामले में गिरफ्तार किया था। संजय राउत को patra chawl घोटाला मामले में इकतीस जुलाई की रात अरेस्ट किया गया था। इसके बाद पहले राउत को ईडी और फिर जुडिशरी कस्टडी में भेजा गया। फिलहाल संजय राउत मुंबई की आर्थर रोड जेल में है। ईडी का आरोप है कि गोरेगांव के एक हज़ार करोड़ से ज्यादा के घोटाले में संजय राउत सिर्फ भागीदार नहीं हैं, बल्कि इसके मुख्य सूत्रधार हैं। ईडी ने आरोप लगाया कि संजय राउत के करीबी प्रवीण राउत के हाथ patra chawl के डेवलपमेंट का कॉन्ट्रैक्ट था। उन्होंने एचडीआईएल ग्रुप की ओर से 112 करोड़ रुपए उन्हें मिले थे। इसमें से एक करोड़ छह लाख चवालीस हजार रुपए संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत के अकाउंट में ट्रांसफर किए गए। इन्हीं पैसों से अलीबाग में जमीन खरीदी गई। राउत परिवार को patra chawl घोटाले से काफी फायदा पहुंचाया गया। ईडी के दावे के मुताबिक प्रवीण राउत तो बस दिखावे के लिए सामने रखे गए थे, असली आरोपी संजय राउत हैं। संजय राउत प्रवीण राउत को सामने रखकर सारी योजनाओं को अंजाम दे रहे थे। ईडी के दावे के मुताबिक जीएपीसीएल ने गैरकानूनी कार्रवाई करते हुए एक हजार उनतालीस लाख उनासी हजार करोड़ का घोटाला किया। प्रवीण राउत को एचडीआईएल की तरफ से 100 करोड़ रुपए मिले। ये पैसे अलग-अलग अकाउंट्स में ट्रांसफर किए गए। ये अकाउंट प्रवीण राउत के करीबी परिवार के सदस्यों और बिजनेस पार्टनर्स में बटे हुए हैं। इनमें संजय राउत भी शामिल हैं। 2010 में संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत के अकाउंट में प्रवीण राउत की पत्नी माधुरी ने तिरासी लाख रुपए जमा किए। शिवसेना सांसद संजय राउत को patra chawl घोटाला मामले में ही अरेस्ट किया गया है। मुंबई के गोरेगांव के patra chawl को डेवलप करने के लिए महाराष्ट्र गृह निर्माण और क्षेत्र विकास प्राधिकरण ने प्रवीण राउत की कंपनी गुरु आशीष कंस्ट्रक्शंस के को कॉन्ट्रैक्ट दिया था। इसकी शर्तों के तहत चौल की जमीन पर 3000 फ्लैट्स बनाए जाने थे। इनमें से चौल के निवासियों को छह सौ बहत्तर फ्लैट दिए जाने थे। बाकी फ्लैट्स म्हाडा और डेवलपर्स के बीच बंटने थे। लेकिन प्रवीण राउत की कंपनी गुरु आशीष कंस्ट्रक्शंस ने फ्लैट्स बनाने के बजाय इसके 25% शेयर एचडीआईएल को बेच दिए। इसके बाद 2011, 2012 और 13 में चौल की जमीनों को अन्य बिल्डर्स और कंपनियों को भी बेच दिया गया। यहाँ रहने वाले लोगों को चूना लगाकर हजारों करोड़ रुपए से ज्यादा का घोटाला किया गया, ये ईडी का कहना है। हालांकि संजय राउत को उम्मीद थी कि दिवाली से पहले उनकी जमानत याचिका पर अगर सुनवाई होगी तो उनको जमानत मिल सकती है, घर पर अपनी मां के साथ वो दिवाली मना सकते हैं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। कोर्ट ने संजय राउत की याचिका पर सुनवाई को टाल दिया। इससे पहले राउत ने एक भावुक चिट्ठी अपनी मां को लिखी थी। इस चिट्ठी में उन्होंने कहा था कि वो एक लड़ाई लड़ रहे हैं और इस तरह की परेशानियां इसमें आती हैं, लेकिन शायद उन्हें उम्मीद थी कि वो अपने परिवार के साथ दिवाली मना पाएंगे, पर अब ऐसा नहीं हो पाएगा। राउत की इस सुनवाई में से उनको काफ़ी उम्मीदें थी, लेकिन अब ये सुनवाई नहीं होगी, इसको आगे टाल दिया गया है। यही कारण था कि संजय राउत ने अपनी मां को जो भावुक चिट्ठी लिखी थी उसमें इस मामले में अपनी जमानत को लेकर काफ़ी आशा जताई थी, लेकिन संजय राउत की जमानत पर ईडी के आरोपों ने पानी फेर दिया। दरअसल patra chawl मामले में ईडी ने संजय राउत पर आरोप लगाया कि राउत इस घोटाले में बराबर के हकदार हैं और इसलिए उनको जमानत देने का कोई आधार नहीं बनता है। और खुद इस मामले में ईडी की तरफ से पैरवी कर रहे सॉलिसिटर जनरल तुषार ने कहा कि इस घोटाले में संजय राउत के खिलाफ पर्याप्त सबूत हैं और ये कोर्ट में जमा किए गए हैं। ऐसे में इस मामले में जब तक जांच एक निर्णायक स्थिति में नहीं पहुंच जाती है तब तक संजय राउत को जमानत नहीं दी जा सकती है। अब ऐसे में माना जा रहा है कि ईडी की तरफ से पिछली सुनवाई में आरोप पत्र दाखिल किए गए थे। इन्हीं आरोप पत्रों की वजह से राउत की जमानत की राह में अड़चने पैदा हो गई हैं। कुल मिलाकर राउत अभी जेल में रहेंगे, दिवाली उनकी जेल में ही मनने वाली है। ये उनके परिवार के लिए एक बड़ा झटका है, उद्धव ठाकरे के लिए एक बड़ा झटका है। और संजय राउत जो लगातार जेल में बने हुए हैं, उस बीच महाराष्ट्र का सियासी घमासान आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके से आगे बढ़ता जा रहा है। दशहरे की रैली भी हुई, वहाँ पर संजय राउत की बाकायदा एक कुर्सी भी रखी गई थी और कहीं ना कहीं ये संकेत देने की कोशिश की गई थी कि उद्धव ठाकरे का गुट संजय राउत का कितना सम्मान करता है। संजय राउत इस पूरे सियासी घमासान में सबसे ज़्यादा मुखर थे। वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बड़े आलोचक माने जाते हैं, सामना के जरिए तीखे प्रहार करते रहे थे, लेकिन फिलहाल जेल में हैं और अभी आने वाले दिनों में जेल में रहेंगे। दिवाली भी जेल में ही मनेगी।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएँ खबरें लगातार।